नमस्कार A.S. News में आपका स्वागत है खोजपूरी फिल्म इश्टार दिनेश लाल निरहुआ को बीजेपी से टिकट मिलने के बाद उनके पैतरे गाउट डंडवा में हर्श उल्लास का माहूल है लोगपूरी भोजपूरी गायक और फिल्म इश्टार दिनेश लाल निरहुआ गाजी पुजपूरी फिल्म में अपनी चमक बिखेदने वाले निरहुआ राजनैतिक फलक पर भी सितारे बन कर चमकेगे आपको बदादे गाजी पुजपूरी ले के जखनिया तहसिल के शाधिया बश्चत्र का छोटा सा गाउट है टंडवा इसी गाउं के बाशिंदे कुमार यादो के दो पुट्रों परवेश लाल और दिनेश लाल में से एक दिनेश को आज देश निरहुआ के नाम से जानता है निरहुआ का बचपन गाउं के इन ही गलियों में खेलते गायकी का रियास करते गुज़रा बचपन से ही गायकी और अभिनह की रूची रखने वाले दिनेश लाल निरहुआ ने घोजपूरी फिल्मों के इस्टार तक का मुकाम हासिल किया पहले एल्बम निरहुआ का सकल से फिल्मों की दुनिया में कदम रखने वाले निरहुआ ने घोजपूरी फिल्मों में अपना खास मुकाम हासिल किया अब वे अपनी राजनेर्टिक पारी की शुरुवात कर रही हैं हाम लोग तो मध्ट बता रहा हुआ है अपने हागे साथी आबास के लोग जो भी बीजेपी के कारकता है हंदेट परसंट पुप सर और साथ साथ सचे जंता भी खुप सर प्यचछ पार्टी लेवल की बात अलगा जोजिस पार्टी का उसी बात अलगा कि अजनने हुए यही से पहले उनका जो विरा बड़ी बाली मर्जीद के सामने सो सुरू हुआ हम लोग उसमें साथ दिये विरा करा है आज देखिये कि इंशाला कि कितनी करम है कि वह कहां से कहां प्यक्ति चला गया आज हाई लेबल में चला गया बास्का की जो बड़ी टीम हैं जैसे नरे नुमुजी जी हैं मित्सा हैं महिमनात पांडे उन लोगों के साथ जो आज हुआ उस लेबल में बैठ रा उस तुनाव लगने जा रहा है आजेम गड़ो से उनके लड़ने से आप समझें कि पुरे पुरवांचल में एक अजीब समहौल बना हुआ है और वे और आजेम गड़ से जो वे सांसदी का चुनाव लड़ रहा है आखलेजी के आप तो अपोजित बहुत ही बढ़ियां बहुत ही बढ़ियां उनको अपना फेवर देंगे और महां से सांसद बनेंगे और वे एक बहुत बढ़ियां पहले हम लोग के साथ किर्केट भी खेला करते थे लेकिन आज हुए मतलब की भोजपूरी जगत में एक अच्छे एक्टर के रूप में आज भिख्यात है और उन्होंने मोदी जी के का रेपर और मोदी जी के उनके कामों पर मोदी जी के साथ ज़त हुए हैं और जितने भी राष्ट भ्यक्त हैं, जितने भी डेश को मानने वाले और देश से जुड़ने वाले लोग जाच के साथ जूड़े हैं और विरोधियों लोग को यह बहुत करारा जवाब होगा वहीं आपको बता दें भोजपूरी सिनमा इस्टाल निरहुआ को बीजेपी ने आजमगर से अपना प्रत्याशी बनाया है निरहुआ सपा अध्यक्ष, अखलेश यादो को चनोती देंगे भोजपूरी फिल्मों और गायकी में सफल पारी खेलने और अभी का नाबाद रहने वाले निरहुआ ने अब राजनेतिक पारी भी शुरुआत कर दी है गाजीपूर समेथ समूचे पुरवांचल में निरहुआ के बेशुमार फैन है शायद यही वज़ा है कि बीजेपी ने अखलेश के सामने निरहुआ को उतार कर बड़ा सियासी दाव खेला है फिलहाल निरहुआ के गाउँ वाले ने बीजेपी का टिकट मिलने पर बेहत उस्साहित है और उम्मीद कर रहे हैं कि किर्केट में खासे दिर्जस्पी रखने वाले निरहुआ सियासी पारी में अकलेश को हरा कर कमाद करेंगे गाज़ीपूर से एस नियूस के लिए आरी फार सिकेट बोल